आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल सबका टॉपर में देखिए सबसे पहले मैं आज आप लोगु शितिच जो आपी यक्षा दस्त की बाठ्टे पुस्तक है उसका पार्ट पढ़ाऊंगी और ये जो है सूर दास के पद्या पहला काविखन से पहला पार्ट है पहला चैप्ट कि आपको थोड़ा से इंट्रोड़क्षन बताऊंगी स्वाट नहीं है नहीं आता है लेकिन इसमें इसे आपको थोड़ी बहुत चीज़ें जो पता रहने चाहिए इस चैप्टर के बारे में देखिए इसके बार जो है ये टॉपिक ये जो इंटेंट है आपका ये बहुत अगर आप इस content को अच्छे से समझ लेता है तो आपके लिए एक्जाम में answers लिखने के लिए असानी होती है और आगे की जो पद है उसका जो सार संशेव में जो आप समझेंगे पुरा सार वो भी आपको अच्छे समझ में आ जाएगा अगर आपको यह चीज समझ में आ जाती तो आपको यह समझने पर ध्यान देना है इसे भी में आपको अच्छे समझागी फिर इसके बाद पद जो आपके है वो है चार इसमें चार पद है सूर्दास के प्रमरगीट के पद है अभी हम इसको पढ़ेंगे जब उपर पढ़ेंगी तो देखिए चार पद इसमें आप नहीं है यह बहुत असान जो है चाप्टर है एक पार आप है समझी और वैसे भी लिखना है आपको अच्छे से इसको यह आपको दो तरीके से पुझा आता है एक तो यह आपको पथित काव्यांश के रोड़ में पूछा जा सकता है और दूसर तरीका इसको जो पूछ आपको पता होना चाहिए और थर्ड इप्ट इस टॉपिक से आएगा वह मैं आपको इन बताना साओंगी तो आप ध्यान नहीं देंगे आप इसको ध्यान से समझेए फिर आप वह पता चले का तो मैं आपको बता होगी सबसे बहलें आपको दिया वार्म दिया वैसे तो एक जल्म सण 1488 में माना जाता है माना जाता है इसले मानता के ऑनुषार उननका जन्म सथान दिली के पास yours की वेर्टा छारे के आँ के से रहते हैं मांप्रभू बलनवाचारी के शिष रह चूगे सुन दास, सुन दास मेलों चॢ़ते हैं सरोदसु स सभादि दो छाफं के कई वे रहतते थे मत्हुरा और विंदावन के बीच गुरु घाट पर रहते आप देखें मत्रा विंदावन के बीच रहते थे और मत्रा विंदावन के बीच की ही जो है वो हम पढ़ेंगे इनी दो जगों से रिलेटिट रहेगा ये वाठ आपका और शीनाद जी के मंदिर में भजन कीर्थन करते थे सन ये आपको उनकी मृत्रा विंदावन के बीच रहेगा विंदावन के बीच रहेगा अब इसको आप याद लीजेए इनके तीन गरंथ हैं सूर सागर साहित लहरी और सूर सारावली सूर सारावली में सूर सागर ही सरवादिक लोग परिया यानि सबसे अदा जो प्रसिद्ध हुआ है वो सूर सागर ही हुआ है और ये सूर सागर के पद है जो हम पढ़ेंगे खेती और पशुपालन वाले भारतिय समाज का अदैनिक अंतरंग चत्र और मनMr. की सभवित्यों का चट्रन सूर की कविता में मिलता है दे कुछ laure का वाले है는데 यही जित्रन जातर सूर की कविता में हमें दिखने को मिलता है सूर वादसल्य और शिंगार के श्रेष्ट कभी माने जाते है वादसल्य और शिंगार के श्रेष्ट कभी माने जाते है वादसल्य और शिंगार के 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 वादसल्य और शि जादा लिखा करते हैं, आपको बता गया है, कृष्ण और गोपियों का प्रेम सहज मानवे प्रेम की प्रतष्ठा करता है, सूरने मानव प्रेम की गौरब गाता के मात्यम से, सामान ने मनुष्य को हीनता बोध से मुक्त किया, उनमें जीने की दलग पैदा की चलिए, आप है यहां पर सबसे इंपॉर्ण बात पालेगी, यहां पर जो यह लिखाव है, ब्रजभाशा, उनकी कविता में ब्रजभाशा का निखरा हुआ हुआ रूप है, वहाँ चली आ रही लोग गीतों की परंपरा की ही श्रेष्ट कड़ी, यहां पर जुमें गयती ही, इस कंटेंट आपका जाता है, इस पार्ट से तो उस पठित काव्यांश में आपसे यह पूछी जाती है, तो यहां पो यह पताऊंची की ब्रजभाशा में यह जो कविता है, वो लिखी हुई है, यहां पो बताऊंची ब्रजभाशा में यह जो कविता है, वो लिखी हुई है, यहां पो इसलिए पताओंची यह आपसे वनमार्क में फुषिदाता है जब आपके पास पठित का वियान चाहता है कौनसे भाषा में लिखा गया तो ब्रज भाषा में लिखा गया यह इस पूरे कंटेंटें बाके आपको यह पताओना चाहिए कि सूर्दाजी की तीन जो गरंथ है सूर्दाजी और इंगे पतों को सूर्दाजी ने लिखा है अब यहां पर आपके पास एक इंपोर्टन चीज़ ही आती है यह देखिए मैं अथपड़ सकता आती आपको यह जो कंटेंट है काफी इंपोर्टेंट है आपके लिए यह समझना आपके लिए जरूर है इससे आ मत्रा जाने के बाद स्वयम ना लौटकर उद्धव के जरीए गोपियों के पास संदेश बेजाता है इनकी श्रीकृष्न श्राइब को यहां पर गोपियों के पास बेजते है उद्धव ने निर्कुन ब्रह्म एवं योग का उब्देश देकर गोपियों की विरह वेदना ऑप के लिए और शांत करने का प्रयास किया डेखे होता क्या है ग्रोपियों की िन्मट्राइच ए क्या है उसका वारे अच्छा व्य धिया क्या लिए विरह विद्ना की बात है कि गोपियां वो श्रीकर्शन से परेंड करती है अब यहां पर क्या हुआ है शिक्रश्ट उन्हें छोड़कर चले गाए तो उनकी जो विरह यानिके उनसे अलग होने की जो वेदना यानिकी दुख है तो उसके बारे में यहां पर बता जाएगा तो उद्धव उनको ब्रह्म एवम योग अब नहीं जानता है कि गोग्या तो लेकिन हम इवं को पता है तो दोनों बिल्कुल अलग है लेकिन यहां पर जो उद्धव is उनको इनको भ्रह्म और योग अलिवन को पते है तो गोप्या व का यहां व्यानन को पसंद करती को और तो इस कारण उन वह परेन मार को पसंद करती है तब ही वहां एक भॉरा तो आपको पता है तो भॉरा आप पहुंचा यही से ब्रहमरगीत का प्रारंग भॉरा आता है इसमें इसी बीच तो यही से आपको प्रारंग हो जाता है पहले पत में गोपियों की यहां शिकायत वाजियनी सही लगती है शिकायत कि यदि उद्धव इस नहीं के धागे से बन्दे होते है तो वे विरह की वेदना को अनुभूत अविश्य कर पाते है जैसे आज वो विरह की बेदनाम है वैसे वो भी विरह बेदना को अनुभूत कर पाते हैं दूसरे पत में गोपियों की यह स्विकारौक्ती की उनके मन की अभिलाशा है मन में ही रह गई क्रिष्णी की पती उनके प्रेम की गहराई को अभिलाशाय थी वो सब उनके मन में रह गई वो उनको व्यक्त भी नहीं कर पाई तीसरे पत में उद्धव की योग साधना को कडवी कड़ी जैसा बताकर अपने एक निष्ट प्रेम में इधर विश्वास प्रकट करते हैं कितना उनको प्रेम है वह कहते हैं उद्धव को ताना मारती है यानि के व्यंग करती है अब राजनीती पढ़ ली है यही राजदर्म तो यह जो आपको शैक्टर मुश्किल लग रहा है सब कुछ पढ़के लेकिन इसना मुश्किल में इंगे विडियो को देखते रहें और समझत रहें मैं बहुती अच्छे तरीके साब को समझा दूगी अगर आप एक बार दुवारा पढ़नी की भी जुरत आपको नहीं पढ़ेगी बस आपको ऐसे ही मेरे चैनल के साब बने रहना है इस चैनल को सब्स्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट भी कीजिए देखिए अब आपको पहला प्रत बता देती हूँ उद्धव तो उद्धव के लिए आया है उद्धव मतलब उद्धव पहले रीडिंग पे ध्यान देगी कैसे है उद्धव तुम हव अतिवर भारी अपरस रहत सनेह तगाते नाहिन मन अनुद्रागी पुरईवी पात रहत जल भीतर तारस देह नदागी जयों जल माह तेल कि गागरी बूंद न तांको लागी प्रीती नदी मैं पाउन बोडियो द्रिष्ट न रूप परागी सूरदास अबला हम भूरी गुरचाटी जयो पागी अब देखें मिलीन पे समझाते है उद्धव तुम हो अतिवर भारी कौन बोल रहा है यहाँ पे जो है संबाद क्यों हो कि अमने देखा रहा है कि वुद्धव आते है कौन आता है उद्धव जो है वो श्री कृष्णी के रिप्रसेंटिव बन की आया है। इनका संदेश इनको संदेश धेनी किससों संदेश धेने ज्यान का बेरैग्य क योग wur iamnen, बारागिय के लिए इनके फास लिए सब गोपया और अनननना यह ङ्यारषोग का बेरैवर्घ को सुनलेश कर देने के लिए इनके पास वह सदगोपिया और अब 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 आजाएक उद्धव तुम हो अतिवर्भारी है दिए उद्षप त्म बहुत ही भाग्यश्राण्ही हो तुम हो यानि कि तुम हो बहुत भाग्यश्राणि बड़वाली बखाल यानि बाग्यश्राणि कि तुम शी कृष्णि के साथ रहते हुए भी उनके प्रेम के धागे से नहीं बनement 시 अप्रस रहत इसनेह तगाते तगाते तगा मतलब होता है धागा सनेह मतलब होता है सनेह प्रेम जो कहता है नहीं मतलब नहीं मतलब नहीं मतलब अनुरागी मतलब अनुरागी तो उनके साथ रहते हुए भी तुम उनके प्रेम में क्या हो उनके प्रेम में बिल्कुल भी नहीं मिलें उनको तुम जो उनके प्रेम मार्ग में नहीं गए हो देखो अप्रेस रहत इस नहीं तगात है नहीं नमन अनुलाग यानिकि उनके साथ रहते हो तुम्हारा मन जो है उनके अनुलाग में नहीं आया है उनके प्रेम में नहीं आया है अब यहां पर दो एक्जामपल पुराइनी पात रहते जल के भीतर रहता है इन पर व्यंग कर रही है गोपिया उद्धव पर व्यंग कर रही है तारस देहना दागी जो कमल का पता है जल में रहता है लेकिन उस पर बिल्कुल भी जिस हम देखते हैं जो कमल का पता होता है जल में रहते हैं उसे बिल्कुल भी कीचड का जो एक भी बूंद है बिल्कुल साचुता रहता है तो वहीं वो कह रहे हैं कि तुम जो हो बिल्कुल उस कमल के पत्ते के समान हो और श्रीक्रिष्न यानि कि जल है वो श्रीक्रिष्न का प्रेम है और तुम वो कमल के पत्ते हो जो उससे बिल्कुल भी अच्छुता है तो यह बता रहे हैं पुराई नी पात रहते जल भीतर तारस देहना दागी जो जन माह तेल की गागरी बून नतांको लागी की जित तुम बिल्कुल उसे प्रकार से श्रीतर श्रीक्रिष्न का प्रेम है जिसमें तुम बिल्कुल भी नहीं गूले हो तो यह दोनों पार्ट वह बताती है पुराई नी बात रहाते जन बीतर तारस देहना दागी पुराईनी मतलब कमल, पात मतलब पत्ता, रहत जल भीतर, जल के भीतर रहता है, तारस देह न दागी, तो बिल्कुल तुमको भी उसी प्रकार से बूंद नहीं लगी है, बिल्कुल मिक्स नहीं होता ना, प्रिती नदी में पाओ न बोले हैं, तुमने प्रेम की नदी में कवी अपना पैर नहीं डुब हो है, दृष्ट्णा रूप परागी, सूरदाज अबला हम बोले हो, कहते हैं, तुमने गोपिया कह रहे हैं, हम कमजोर है, हम बिल्कुल श्रीकृष्णी के साथ उस प्रकार से जिस प्रकार से जो चीटी होती है, वो गुड़ से अकर्षित होती है, ठीक उसी प्रकार जो है, हम श्रीकृष्ण से आकर्षित है, आप तो मुझे रखते हैं, को समझ आगया होगा है, बहुत अच्छे से, कि यहां पर क्या बताएगा है, चीक है, अब हम आते हैं, मुझे जिस प्रकार ध्यान दोगे तो अभी क्या भी याद भी हो जाएगा, अब सेकिंड पर आता है, अजर कोई चीज में डाउट हो तो आप मुझे पूछ भी सकते हैं, कमेंट करके, अगर आप कोछी समझ नहीं आई, किसी चीज में डाउट हो, आप मुझे पूछ सकते हैं, मन की मन ही मांज रही, यानि कि हमाली जो मन की अभी लाशा है, वो मन में ही रह गई, कहिए जाई कौन पे उद्धो नाहीं परत कहीं, अब दी अधार आस आवन की तनमन विथा सही, अब इन जोग सलेशनी सुनी सुनी भी रही नी भी रह दही, चाहती हुती कुहारी जितहीते उत्ते धार भही, सूरदास अभधीर धरही क्यों, क्यों, मर जादा न लहीं, अब देखे बहुत साले सो समझ ना, मन की मन ही मांज जें, कि मन की अभी लाशा है, वो मन में ही रह गई, हमने पढ़ा था जब हम उपर पढ़ रहे थे, तो हमने का अथने कि सेकेंड में क्या क अभधी आधार आशा हुन की तर्नमन बिता साएं, कि आभधी आधार अनुपरा संहें है, अभधी आधार आशाह मन की जाते करते हैं, अब्धी आधार आस आवन की यानि कि उनके आने की आशा को आधार बना कर अब्धी का लिया देखो अब्धी ऐसे आधार कर बहुत समय से उनके आने की आशा को बहुत समय से उनके आने की आशा को आधार बना करके यह इसका मतला बहुत समय से उनके आने की आशा को आधार ब फुन्स ना करकर तन मन विथा रही दूख होता है तन मन विथा रही कश्ट 1 तन व से मन से हमने क्या पीडा को सहन किया लिए सोचकर वह आएंगे कभी ज़रूर बहुत चामय से हमने इस चीज को आशा मानaking करके इस आशा को लगाए हूं और आसाम रहर मैं तनमन के दुखों के है कि अब एफ сп्रकार के जोग के संधेश को सुन सून कर भी रहे हिनी भी रहता है वह झाले हैं हम दु ह ही जितना हम ने चाहता हम उनको गोहार लगाले उपतेदार है इसका मैं उण फिरा ने मेनिंग बिलाएते हूं निदा जाने, पर फिरास क कहने को बना को पार में बना वर रभावध है। लिदा लोगे अपर में रक्षणी, समें अपना वर रख्षणी सारी Hm जutral a करू बना मार रकषणी में थे जाने,бо कि अगना वर हम Cartainा रक्षर क्रने वाले इंसान को बुलाएं जुसकी रक्षा कर सकत। to figuring those… कि możको कई बास्तिज़ह किलाने कृमने कि हों कि इस में टेमधिक करते में, इस सी तारिव जाले को सभगा कि नरुलत में। वह यह भी कह लिए कि हम करेंगे करको करें तोफीन है सुरदाज जी भ oral गए दिफोस एकwa ुद शोरदास जी कह भारता अब शीक्रिष्ने जब मर्यादा का बालन नहीं किया तो हम दीरज को धारन क्यों करें अब यहां पर क्वेस्टन जो है थोड़ सा मता जाती है यह पर प्रॉब्लम होगी मर्जादा कौंसी मर्जादा की बात हो रही है इग्जाम भी पूछ लिया जाता है कि किस मर्जादा के बारे में गोपिया बात कर रही है तो यह मर्जादा है यह मर्जादा यह है कि यह कोई किसी से प्रेम करता है तो उसको उसके बदले में प्रेम मिलना चाहिए यह मर्जादा यहां बात करें वह गोपिया कह रही है कि श कि युकर को प्रिम्नी करते है, यश को लगता है, कि भाइड है। उनसे मिल तो यह कहाती है लिए इसलियो और भाध नहीं किया है। दिरच को धारन कुझे की तो तो आपको समझ मालिया हूगा और को पूरा मैं आपको सब्सक्रादा है अगर कि वो समझ वो के दो नियुक्त सब्सक्राइब था नियुक्त गुर्ट जयुक्त शांपल जाक जे हैं इसे जब हो जब एक ह्पोले दोगा में सार से बाता दोगी यह शारा दो दोगा सकते हैं यह कर दो हो इन पर आपको समझ में आहिए है पद एक जिसमें ने देखा की क्या से वहAB जुन्ग कर रही हैं अब दूसरे पद में देखा कि वो कैसे स्विकार करें कि हमारी मन की अविलाशा है मन में रहेगी क्योंकि शीक्रिष्ण आई नहीं नहीं किया यह सब दो पढ़ लिए अब आपको तीसरा पद जो है वो दूसरी वानी वीडियो में पढ़ाऊंगी यह हमारे हरी हारल की चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है सपोर्ट भी करना है हमें क्योंकि अभी नहीं वीडियो जा रही है तो थोड़ा मुश्किल भी है तो आपको थोड़ा सपोर्ट भी करना है हमें और सब्सक्राइब भी करना है कमेंट आप कर लिए आपको कुछ चीज समझ नहीं आती कुछ situation आपको तो भी आप comment कर सकते कुछ और अच्छा करवेंगा so please like share and subscribe our channel thank you so much goodbye and see you soon in my next video